बिस्मिल्य रुमाने रहें आश्लाम अलेकों कैसे मेरे यूटिपोने लिवी कोमेर कत्यों सब तीक होंगे मैं चैसे होंगे वेल्कम कत्यों मैं चैसे अबल फूट पर आज में बना रही हूं आम कार्चार अचले यह आम है 1 किलो बड़े बड़े पीस में कटवाई है तो मुझे बड़े बड़े पीस अच्छे लगते हैं अचले स्टार्ट करते हैं लेकिन किल चुझे विज़र रहते हैं दो बड़े त्या बस किम भर कर मैंने इसमें नमादेत किया दो खाने के चमज मैंने हल्दी यह किये मैंने हल्दी और नमक हम में मिला दिया है मैं इसे एक रात के लिए छोड़ दूँगी और नेट छोड़ दूँगी इस सुबह में मैं इसका अचार बनाना स्टार्ट करूँगी चले फिट मिलते हैं फिट इसे में ढटक कर रख दोती है और नेट असलाम अलेकूम कैसे हो मेरे होट फेमिली उमिद करती हूं सब ठीक होंगे मज़े से होंगे वेल्कम करती हूं आज में बना रही हूं आज में रेसिपी बता रही हूं आम के अचार के ट्राडिशनल तरीके से आम के अचार है यह आम ही जिससे में हंदी और नमक डालके राद भर के लिए नमक के पानी में रखाता फिर उसको मैंने एक दिन के लिए फेन के नीचे छुट्टा छोड़ गया ताके वह थड़ा सा सुख जाए इसमें नमी है जो सुख जाए और यह मसाला है द्थन्या अख़ा समय मिक्सर घ्रांडर में पिश लोगी स्वादे नशन नमक के पूना चमत हींगे पिली सर्षोई जिससे राए के खुरिये बोलते हैं पता नहीं आप क्या भूलते हैं से मैं तो इसने राए के कुरिये बोलती हूं जे सोगरा में प्रतास ग्राम लसून के आखी कर लिए यह आखी जाएगी यह मेथी दाने के कुरिये हैं इसको भी हम मेथी दाने के कुरिये बोलते हैं पता नहीं आप क्या बोलते हैं मुझे कमेट में जरूर लिखिए और यह बड़ी चमच परके सोफ है 20-25 लोंग है एक चमच कस्मीरी मी ने पेपरे आखे जो अके जाएंगे तो जले स्टार करते हैं अचार बनाना को टेस्टी अचर बनता है यह चैनल पर नहीं है मेरे चैनल को सस्क्राब्र किचिए मेरे टेस्टेवल फूट को मेरी रेसेपी आपको कैसी लगती है मुझे कॉमेट बोक्स में जरूर बताए य इसे पीस हूंगी, ब्क्सर ग्रेंडर में. धन्या मैने ग्रेंडर में एक्षूआगी हैं, मैं सेपीस हूगी, धन्या को दरळर पीसShow रेямा की इस तरह सबसदी आपषने काईसे। तो फिर मैं स्टार्ट करती हूं यह भन्या है मैंने इसे दलदर अपीस कर इसमें एट कर दिया है यह मेथिये राइये राइये के कुरिये सरसो पीली सरसो यह मेथिये इसको भी मेथिये के कुरिये है यह बोलते हैं यह भी मैंने इसमें अट कर दिया लसुम है यह इसमें अट कर दिया सारे पाउडर मसाल दोए यह इसमें जाएंगे मैं सबको मिक्स करूँगी ट्रडिशनल तरीके से यह अचार है बोटेस्टी बनता है आप लोग एक बार बना कर जरूर देखना मेरे रेसिपिक कैसे लगती है पूबी में जो बताना यह आम को खट्टा पानी है जिसे मैंने रात भर आम को भीगो के रखी थी इसमें नमद हल्दी में यह खट्टा पानी है इसको बोड़ा बोलते हैं खट्टे पानी को इसमें मैं यह सारे मसाले एट कर दूए इसमें इसमें मिस्ट करके एक दिन के लिए हम रख देंगे ताकि इसका खट्टा सांगरा मसाले में आगर अब मैं यहां में सारे स्मेट कर दूँगी इसमिल्ला कर दोंगी इसमिल्ला कर दोंगी इसमें कोई भी तेल कर सकते हैं कोई भी तील का तेल कोई भी अच्छा वाला तेल एट कर सकते हैं ज्यावे तर इसमें सीन का तेल अच्छा लगता हैं देखिए मसाले सारे मिक्स हो गया इसमें मैंने आम के पीस बेट कर दिये और मैं इसे ढग कर एक दिन के लिए रख दूँगी एक तीन मतलम अभी तीन बज़े हैं कल सुबह तलग इसे इसी मसाले में रहने दूँगी फिर मैं आप समेकते हो इसे ढब कर रख दूँगी में एक राप के लिए मुठी धन्या भी एटके है और हींग डालना भूल गई थी मैं सोरी हींग एक चमस हस्वादनुसा नमक अगर आप ज़्यादा नमक खाते हैं चर में तो ज़्यादा राली है क्योंकि हम ज़्यार कम नमक खाते हैं इसलिए मैंने कम नमक डाला है पूरा इसको मसाले में डीप करकर रखा था है उसको बहुत अच्छी आ रही है तो मैं इसमें ओलेट करूंगी क्यां के ऑल में मैंने कश्मीरी लाल मिर्च और पांट से हरी इयलईची ही और प्रहाय को घरंगे है सिंग्टÈले ये सिंग्तिया और केदा वह गया, उसके इसको में चाल में एड कर देती हूं इसे मिक्स कर लेती हूं बहुत अच्छे कुछ भूआ रही है यह ट्रडिशनल तरीके से इचाल बना है और बाल जरा एक बारा बना करता हुझना आप में आचाल को सबस्क्राइं उच्छे लगया पूशन मोसे अच्छे वह लगया तो लायक सब्सक्राइं आप तो सब्सक्राइं याütün नमक बनाकर खिर बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिश बना हुआ है एक बार बना कर जरूर देखना अपने दोस्तों में शेर करना अपना खैल रखना अल्ला पीस